अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब and welcome to my video. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि हम घर में Tomato puree किस तरह रेडी कर सकते हैं और उसको लॉन्ग टाइम के लिए किस तरह सेव रख सकते हैं। सबसे पहले मैंने तीन से चार किलो टमाटर लिए, इनको अच्छी तरीके से धो लिया। अब इनको रफली पीसेस में कट कर लेंगे। ये सारे कट चुके हैं। अब हमने कोई भी मोटे पैंदे वाला बर्तन लेना है और उसके अंदर टमाटर डाल के हम चूल्हे के ऊपर बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको कवर करके पकने के लिए रख देंगे। इसको फुल टाइम अटेंशन देने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे रख के साथ साथ अपने घर के बाकी काम भी कर सकते हैं। बस हमने इसे तकरीबन पाँच से दस मिनट बाद एक दफ़ा इसमें चम्मच हिलाना होता है ताकि ये नीचे से जले नहीं। वो भी स्टार्ट में थोड़ा ज़्यादा होता है कि चलें आप थ्री टू फोर मिनट्स बाद एक दफ़ा चम्मच चला लें, लेकिन आफ्टर टेन मिनट्स आप बेशक दस दस मिनट बाद भी इसमें चम्मच चला लें, कोई इशू नहीं है, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो चलिए इसे मैंने कवर करके रख दिया है। अब तकरीबन इसे पकते हुए चालीस से पैंतालीस मिनट हो चुके हैं और इस पॉइंट पे आप देखें कि टमाटर बिल्कुल अच्छे तरीके से गल चुके हैं और पानी भी जो टमाटरों का था वो काफ़ी हद तक एब्जॉर्ब हो चुका है। याद रहे कि इसमें मैंने ख़ुद से कोई पानी ऐड नहीं किया, ये सिर्फ वही पानी है जो टमाटरों का अपना पानी था। इस पॉइंट पे मैं चूल्हे को बंद कर दूंगी और इसको थोड़ा सा नॉर्मल होने तक के लिए छोड़ दूंगी। इस पॉइंट पर ये देखें कि इसका टेम्परेचर काफ़ी डाउन हो चुका है। अब हम इसे किसी भी ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड कर लेंगे। अगर आप चाहें तो किसी मैशर की मदद से मैश भी कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे ये अच्छे तरीके से ब्लेंड हो चुका है, एक स्मूथ सा पेस्ट बन गया है। अब हम इसे दोबारा से उसी बर्तन में शामिल करेंगे और मज़ीद इसे दस से पंद्रह मिनट बनने देंगे ताकि जितना भी पानी इसमें बचा है वो खुश्क हो जाए। तो चलिए आप इसे पकने देते हैं दस से पंद्रह मिनट। तो इसे अब पकते हुए तकरीबन दस मिनट हो चुके हैं। इस पॉइंट पे ये देखें कि बिल्कुल ये थिक थिक सा पेस्ट हमारे पास आ गया है और इसमें पानी नहीं रहा।
अब मैं चूल्हे को बंद कर दूंगी
और इसे ठंडा होने तक छोड़ दूंगी। और इस पॉइंट पर देखें ये बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आ चुके हैं और ये देखिए थिक थिक सा पेस्ट हमारे पास आ गया है। अब हम कोई भी एयर टाइट जार लेंगे।
मेरे पास
ओवर टीन वाली खाली बाटल पड़ी थी, इसी को वॉश करके रीयूज़ कर रही हूँ। और अगर आपके पास कोई जार मौजूद नहीं है तो जो भी गिलास या प्लास्टिक के कंटेनर आपके घर में जो आप रूटीन यूज़ में यूज़ करती हैं डाल के रख सकती हैं।
उसमें
अगर आप इस प्यूरी को लॉन्ग टाइम के लिए सेफ रखना चाहते हैं तो आइस क्यूब ट्रेज जो होते हैं उसमें भी आप इनको डाल के फ्रीज़ कर सकती हैं।
इस तरह वन टेबल स्पून प्यूरी एक टमाटर की इक्वल होगी।
ये प्यूरी फ्रिज में तकरीबन एक माह के लिए ठीक रहेगी, लेकिन अगर आप इसे ज़्यादा सेव करना चाहते हैं तो आप इसे फ्रीज़र में रखिएगा, तो ये सिक्स मंथ तक बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगी। और आप मेरे कहने पे एक दफ़ा इसे ज़रूर बनाइएगा और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and comment. और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. अल्लाह हाफिज़।